Hello friends, welcome to online study point. दोस्तों, इस वीडियो में आपके लिए current affairs general awareness 2018 के टॉप 25 लेटेस्ट क्वेश्चन लेकर आया हूं, जो कि आपके आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण है। इसलिए इस वीडियो को स्किप न करते हुए आप हमारे साथ लास्ट तक बने रहें। और दोस्तों, यदि अभी तक आपने चैनल को Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ Subscribe जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आपको एग्जाम से रिलेटेड डेली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। यदि वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करके हमें मोटिवेट करें। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें, जो भी आपके फ्रेंड्स गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी करें, ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। ठीक है दोस्तों, चलिए फिर फटाफट स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो के निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? देखिए दोस्तों, आपको बता दें कि भारत सरकार ने रामफल पवार को राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो यानी कि एनसीआरबी, इंग्लिश में नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो का निदेशक नियुक्त किया है। आपको बता दें दोस्तों कि यह पश्चिम बंगाल कैडर से आईपीएस भारतीय police सेवा के अधिकारी हैं। दोस्तों, यहाँ पे बात हो रही है राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो की। इससे रिलेटेड आपको कुछ फैक्ट बता दें जो आपको एग्जाम में पूछा जाएगा। देखिए दोस्तों, आपको बता दें कि भारत की police के आधुनिकीकरण और सूचना प्रौद्योगिकी के सशक्त करना इसका उद्देश्य है। ठीक है, राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो का। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो दोस्तों, इसकी स्थापना हुई थी 11 मार्च 1986 में। ठीक है, 1986 में 11 मार्च 1986 को इसकी स्थापना की गई थी और इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। ठीक है, तो आपको याद रखना है नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो के नए जो निदेशक बन गए हैं ये बन गए रामफल पवार, यानी कि ऑप्शन सी इसका करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं फटाफट। दोस्तों, आप हमारे साथ इस वीडियो में सॉल्व भी कर सकते हैं। यदि आपको पूरे क्वेश्चन आते भी होंगे तो आपका रिवीजन हो जाएगा, यदि नहीं आते तो आप इस वीडियो में हमारे साथ लास्ट तक जरूर देखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ के नए मुख्यमंत्री कौन बनेंगे? देखिए दोस्तों, छत्तीसगढ़ के अब नए मुख्यमंत्री हो जाएंगे भूपेश बघेल। ठीक है, भूपेश बघेल होंगे। छत्तीसगढ़ की राजधानी क्या है? अटल नगर। इसका पहले नाम था नया रायपुर, इसका कभी नाम बदल के अटल नगर कर दिया गया है। और छत्तीसगढ़ की गवर्नर कौन है? आनंदीबेन पटेल हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि अभी हाल ही में जो पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव हुए थे उसमें छत्तीसगढ़ में टोटल नब्बे विधानसभा सीटें थी, नब्बे सीट थी। उसमें से जो कांग्रेस पार्टी को सीट मिली थी सिक्सटी एट और बीजेपी को मिली है इसमें पंद्रह सीट। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है, टोटल नब्बे सीट थी विधानसभा की। ये आपके एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव से रिलेटेड। तो आपको बता दें कि राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, मिजोरम और तेलंगाना, इन पांच राज्यों में चुनाव हुए थे। ठीक है, और अशोक गहलोत दोस्तों ये राजस्थान के नए मुख्यमंत्री बनेंगे और कमलनाथ की बात करें तो ये मध्य प्रदेश के नए मुख्यमंत्री होंगे। ठीक है, तो ये आज सत्रह दिसंबर को तीनों राज्यों के मुख्यमंत्री शपथ भी ले रहे हैं। तो ये आपको जरूर याद रखना, काफ़ी चर्चित क्वेश्चन है। ठीक है, इससे पहले कौन थे छत्तीसगढ़ के सीएम? रमन सिंह थे। और अब कौन हो जाएंगे नए? भूपेश बघेल। और गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। आनंदीबेन पटेल दोस्तों मध्य प्रदेश के भी गवर्नर हैं, अतिरिक्त प्रभार मिला इनको छत्तीसगढ़ का। इतने फैक्ट आपको याद रखना है, विधानसभा चुनाव से रिलेटेड बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपका आगामी एग्जाम जरूर पूछा जाएगा। चौवनवा ज्ञानपीठ अवार्ड दो हज़ार अठारह से किसे सम्मानित किया गया?
दोस्तों आपको बता दें कि इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अमिताभ घोष को। साहित्य के प्रति उत्कृष्ट योगदान के लिए उल्लेखनीय अंग्रेजी लेखक है ये अमिताभ घोष को ज्ञानपीठ पुरस्कार दो अठारह से सम्मानित किया गया। दोस्तों आपको बता दें कि इनकी जो प्रमुख पुस्तकें हैं, उपन्यास हैं, the shadow lines, the glass palace, the hungry tide, इनके जो है प्रसिद्ध जो है इनके उपन्यास हैं, तो ये आपको याद रखना है। और दोस्तों यहाँ पे ज्ञानपीठ पुरस्कार की बात हो रही है, तो ज्ञानपीठ पुरस्कार से रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि ज्ञानपीठ पुरस्कार की स्थापना कब हुई थी? तो ये हुई थी दोस्तों 1965 में, उन्नीस सौ पैंसठ में हुई थी। आपको बता दें दोस्तों कि देश की मान्यता प्राप्त बाईस भाषाओं में से किसी भी भाषा के साहित्यकार को सृजनात्मक योगदान हेतु भारतीय ज्ञानपीठ ट्रस्ट द्वारा ये दिया जाता है। और एक क्वेश्चन पूछा गया था रेलवे एग्जाम में हाल ही में कि ज्ञानपीठ पुरस्कार के पहले विजेता कौन थे? तो जी शंकर कुरूप थे, जो कि मलयालम साहित्य से थे, ठीक है। और तो ये याद रखिएगा आप, चौवनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार किसको मिला है ये? अमिताभ घोष को। और तिरपनवा किसको मिला था दोस्तों 2017 का? ये मिला था कृष्णा सोबती को, हिंदी भाषा की लेखक है ये। सबसे इंपॉर्टेंट आपको अभी का याद रखना लेटेस्ट चौवनवा ज्ञानपीठ अवार्ड किसको मिलेगा ये? अमिताभ घोष को मिल गया है। तो बहुत महत्वपूर्ण है, आपके आगामी एग्जाम में जरूर देखने को मिलेगा ये क्वेश्चन। क्वेश्चन फोर देख लेते हैं। मानव रहित हवाई वाहनों के निर्माण के लिए भारत की पहली निजी क्षेत्र इकाई कहाँ खोली गई है? तो आपको बता दें कि हैदराबाद में अदानी एरोस्पेस पार्क में मानव रहित हवाई वाहन के निर्माण के लिए भारत की पहली निजी क्षेत्र की इकाई का उद्घाटन किया गया, यानी कि ऑप्शन इसका करेक्ट है हैदराबाद, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग का सचिव किसे नियुक्त किया गया है? तो आपको बता दें दोस्तों अशोक कुमार सिंह ने चौदह दिसंबर दो अठारह को राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के सचिव के रूप में प्रभार संभाला है, ठीक है। यानी कि इसका ऑप्शन डी करेक्ट है, अशोक कुमार सिंह। तो यहाँ पे आपको बता दें दोस्तों कि जो संविधान या किसी अन्य कानून के तहत राष्ट्र ये अनुसूचित जनजातियों के लिए प्रदान किए गए सुरक्षा उपाय संबंधित सभी मामलों की जांच और निगरानी करता है ये राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। इस वीडियो में दोस्तों जो भी मैं क्वेश्चन लेकर आया हूँ आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है, तो आप इस वीडियो को आखिरी तक जरूर देखते रहें। क्वेश्चन नंबर छठा है, हाल ही में किस देश ने दो हज़ार रुपये, पाँच सौ रुपये और दो सौ रुपये के भारतीय मुद्रा के नोटों उपयोग पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो दोस्तों लगा दिया है नेपाल ने, ठीक है। देखिए दोस्तों नेपाल गवर्नमेंट ने दो हज़ार पाँच सौ और दो सौ रुपये के भारतीय मुद्रा के नोटों पर उपयोग पर प्रतिबंध लगा दिया है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी नेपाल। अगला क्वेश्चन है हमारा दोस्तों, film and television institute of India society का नया चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया है? तो आपको बता दें दोस्तों सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने तेरह दिसंबर को film and television institute of India यानी एफ टी I I society और गवर्नेंस काउंसिल के अध्यक्ष रूप में बृजेंद्र पाल सिंह को नियुक्त किया है। इससे पहले कौन थे? अनुपम खेर, जिन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया था, ठीक है। देखिए दोस्तों ये जो एफ टी I आई है यानी film and institute televi film and television institute of India, ये सूचना और प्रसारण मंत्रालय के तहत एक स्वायत्त निकाय के रूप में कार्य करता है।
ठीक है, तो यहाँ पे आपको ये फैक्ट याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसका हेडक्वार्टर है दोस्तों एफ टी I I का पुणे महाराष्ट्र में। इसकी स्थापना हुई थी 1960 में। ठीक है, तो ये फैक्ट आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, हाल ही में किस राज्य को केंद्रीय कृषि मंत्रालय द्वारा कृषि कर्मण पुरस्कार दिया गया है? तो आपको बता दें दोस्तों कि तेरह दिसंबर को कृषि मंत्रालय से चावल श्रेणी में कृषि कर्मण पुरस्कार के लिए झारखंड राज्य को दिया गया है, यानी कि ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, और दोस्तों आपको बता दें इसमें कि फरवरी दो हज़ार उन्नीस में दिए जाने वाले पुरस्कार में दो करोड़ रुपए का नगद पुरस्कार और एक उद्धरण इसमें शामिल है। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है, झारखंड को मिला है। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, भारत में हर वर्ष राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों हर वर्ष चौदह दिसंबर को भारत में राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस मनाया जाता है। ठीक है, यानी कि ऑप्शन ए करेक्ट है, चौदह दिसंबर। इसका उद्देश्य क्या है? ऊर्जा दक्षता और संरक्षण के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाना। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर टेंथ है दोस्तों हमारा, किस राज्य के पर्यटन विभाग ने smiley virtual tour guide launch किया है? तो दोस्तों आपको बता दें केरल पर्यटन विभाग ने smiley virtual tour guide launch किया है। ठीक है, यानी कि ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। आपको बता दें कि स्माइली वर्चुअल टूर गाइड पर्यटकों को अनुभवी सेवाओं के आकर्षण और प्रदाताओं के स्थानों के साथ जोड़ता है। ठीक है, तो ऑप्शन बी केरल। हमारा दोस्तों अगला क्वेश्चन है, कौन सा देश 2020 फार्मूला वन रेस की मेजबानी करेगा? दोस्तों आपको बता दें कि वियतनाम अप्रैल 2020 में फार्मूला वन रेस की मेजबानी करेगा, यानी कि ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, वियतनाम। ठीक है, यह रेस जो है दोस्तों राजधानी वियतनाम की जो राजधानी हनोई में आयोजित की जाएगी। ठीक है, हनोई, तो ये वियतनाम में होगी। क्वेश्चन नंबर बारहवां है, अतुल कुमार गोयल को किस बैंक का प्रबंध निदेशक और सीईओ नियुक्त किया गया है? दोस्तों आपको बता दें कि नवंबर 2018 में अतुल कुमार गोयल ने यूको बैंक के प्रबंध निदेशक और सीईओ के रूप में कार्यभार प्रभार संभाल लिया है। इससे पहले दोस्तों वह यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के कार्यकारी निदेशक थे। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। अतुल कुमार गोयल को किस बैंक का प्रबंध निदेशक और सीईओ नियुक्त किया गया है? UCO bank. बैंकिंग एग्जाम वाले इस क्वेश्चन को जरूर याद रखिएगा, एग्जाम में पूछा जाता है ये। क्वेश्चन नंबर तेरह है दोस्तों, किस देश ने दुनिया का पहला संप्रभु ब्लू बॉन्ड लॉन्च किया है? दोस्तों आपको बता दें कि सेशेल्स गणराज्य ने दुनिया का पहला संप्रभु ब्लू बॉन्ड लॉन्च किया है, यानी कि इसका ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा सेशेल्स। हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव दो हज़ार अठारह के लिए किस देश को फोकस देश के रूप में चुना गया है? आपको बता दें दोस्तों उनचासवां भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव गोवा में ये आयोजित किया गया था और इसमें जो दोस्तों इसराइल को उनचासवें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के लिए फोकस देश के रूप में चुना गया था। ठीक है, यानी कि इसका ऑप्शन डी करेक्ट है, इसराइल। और दोस्तों आपको बता दें कि इसमें फोकस राज्य के रूप में किसको चुना गया था, तो झारखंड को चुना गया था। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है, फोकस देश था इसराइल और फोकस राज्य था झारखंड।
हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, पत्रकारिता में उत्कृष्टता के लिए 2018 इंटरनेशनल प्रेस इंस्टीट्यूट इंडिया पुरस्कार किसने जीता है? दोस्तों पत्रकारिता में उत्कृष्टता के लिए प्रतिष्ठित 2018 का ये जो इंटरनेशनल प्रेस इंस्टीट्यूट इंडिया पुरस्कार ये जीता है नम्रता आहूजा को दिया गया है, ठीक है, यानी कि ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा नम्रता आहूजा, ठीक है। और इस पुरस्कार में दो लाख रुपए का नगद पुरस्कार और एक ट्रॉफी और एक उद्धरण शामिल है, ठीक है, नम्रता आहूजा को मिला है option B. Question number sixteen है दोस्तों, इनमें से किसे फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया? तो आपको बता दें दोस्तों, भारत ने फ्रांसीसी राजदूत अलेक्जेंड्रे जिगलर द्वारा जवाहरलाल सरीन को फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया था, ठीक है, यानी कि इसका ऑप्शन करेक्ट है जवाहरलाल सरीन को, और उन्हें फ्रांस का सर्वोच्च नागरिक सम्मान Knight of the Legion of Honour दिया गया था, ठीक है, तो ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। हमारा क्वेश्चन नंबर सत्रह दोस्तों, हाल ही में किस देश ने दुनिया का पहला कृत्रिम सूर्य यानी कि आर्टिफिशियल सन बनाया है? तो दोस्तों आपको बता दें चीन ने एक कृत्रिम सूर्य बनाया है जो सूर्य के भीतरी भाग के तापमान से छः गुना तक पहुंचता है, यानी कि इसका ऑप्शन भी करेक्ट है, चीन ने बनाया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, हाथियों के लिए भारत का पहला विशेष अस्पताल औपचारिक रूप से कहाँ पर खोला गया? तो दोस्तों आपको बता दें कि हाथियों के लिए भारत का पहला विशेष अस्पताल औपचारिक रूप से ये सोलह नवंबर को मथुरा में खोला गया है, ठीक है, यानी कि ऑप्शन इसका करेक्ट है मथुरा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास वज्र प्रहार कहाँ से शुरू हुआ है? तो दोस्तों आपको बता दें कि 19 नवंबर को भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास वज्र प्रहार जयपुर में शुरू हुआ, यानी कि ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा, राजस्थान की राजधानी जयपुर, ठीक है। चलिए सॉरी दोस्तों, इसमें ऑप्शन सी जयपुर हो जाएगा, मैं बी में टिक कर दिया, ऑप्शन सी है जयपुर, ठीक है, ये आप याद रखिएगा। इसका लक्ष्य क्या है? दोनों सशक्त बलों की अंतर्क्रियाओं को बढ़ाना है, ठीक है। तो भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास वज्र प्रहार कहाँ शुरू हुआ है? राजस्थान की कैपिटल जयपुर। क्वेश्चन नंबर बीस है, टाटा लिटरेचर लाइव अवार्ड दो हज़ार अठारह में किससे पब्लिशर ऑफ द ईयर दो हज़ार अठारह नामित किया गया? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों हार्पर कॉलिंस को, ठीक है, हार्पर कॉलिंस को, तो ये आपको याद रखना है। हमारा अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय कार्यान्वयन समिति के अध्यक्ष रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों आपको बता दें, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और नरेंद्र मोदी ने भारत और विदेश में गुरु नानक की 550वीं जयंती मनाने के लिए राष्ट्रीय कार्यान्वयन समिति का गठन किया और केंद्रीय गृह मंत्री जो है राजनाथ सिंह को राष्ट्रीय कार्यान्वयन समिति का अध्यक्ष चेयरमैन इसको बनाया गया, ठीक है, यानी कि इसका ऑप्शन भी करेक्ट है राजनाथ सिंह। क्वेश्चन नंबर बाईस है, कौन रणजी ट्रॉफी में ग्यारह हज़ार रन बनाने वाले पहले बल्लेबाज बन गए हैं? दोस्तों आपको बता दें कि अनुभवी क्रिकेटर वसीम जाफर रणजी ट्रॉफी में ग्यारह हज़ार रन बनाने वाले पहले बल्लेबाज बने हैं, यानी कि ऑप्शन डी करेक्ट है। आपको बता दें कि वसीम जाफर है विदर्भ के लिए खेलते हैं, इन्होंने बड़ौदा के खिलाफ बड़ौदा के खिलाफ रणजी ट्रॉफी मैच के दूसरे दिन उपलब्धि हासिल की है, ठीक है, तो ये आपको याद रखना है, वसीम जाफर बन गए हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, हाल ही में किस राज्य के राज्यपाल ने राज्य विधानसभा को भंग कर दिया है?
तो दोस्तों आपको बता दें जम्मू कश्मीर को जो राज्यपाल है सत्यपाल मलिक ने, इन्होंने 21 नवंबर को जम्मू कश्मीर की राज्यसभा, राज्य विधानसभा को भंग कर दिया है। ठीक है, तो ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है Jammu Kashmir. Question number twenty four है, यूनिसेफ द्वारा पूर्वोत्तर क्षेत्र की पहली यूथ एडवोकेट के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है नाहिद आफरीन को। ठीक है, नाहिद आफरीन। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, किसे संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के कार्यकारी प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है? दोस्तों आपको बता दें कि 22 नवंबर को एरिक सोलेहेम के इस्तीफे के बाद तंजानिया की माइक्रोबायोलॉजिस्ट जायस मसूया को संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम की कार्यकारी प्रमुख नियुक्त किया गया है, यानी कि इसका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा जायद मसूया। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, हाल ही में एनएसडीसी के अध्यक्ष रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ठीक है, एनएसडीसी यानी राष्ट्रीय कौशल विकास निगम का अध्यक्ष नियुक्त किया गया दोस्तों ए एम नाइक को। ठीक है, यानी कि ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। एनएसडीसी का उद्देश्य है बड़े गुणवत्ता वाले लाभकारी व्यावसायिक संस्थानों के निर्माण से कौशल विकास को बढ़ावा देना। तो हाल ही में एनएसडीसी यानी कि राष्ट्रीय कौशल विकास निगम का अध्यक्ष किसको नियुक्त किया गया? ए एम नाइक को। तो ये थे दोस्तों आज के हमारे टॉप 26 current affairs के लेटेस्ट क्वेश्चंस। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, आपके लिए हेल्पफुल होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करें दोस्तों, इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों से शेयर करें और चैनल को Subscribe जरूर कर लें। और दोस्तों आप हमारा डेली current अफेयर्स वीडियो जरूर देखा करें, हर एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। दोस्तों वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, अपना स्कोर भी सबमिट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, और आप किस टॉपिक वीडियो चाहते हैं आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक जरूर बताएं। ठीक है, तो आपका दिन शुभ हो, स्वस्थ रहें, व्यस्त रहें, मस्त रहें। आगामी एग्जाम्स के लिए बहुत सारी शुभकामनाएं, आप लोग जल्दी सफल हों। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।